नवसकार अंक भाविश्वल में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है एक बार बोलिए जैश्री कृष्ण चलिए सबसे पहले जानते हैं कि 24 जनवरी 2021 के दिन मूलांक एक वालों का समय कैसा रहेगा उन्हीं क्या करना चाहिए देखे जिन लोगों का जन्म किसी महिने की एक तारिक 10 तारिक 19 तारिक या 28 तारिक को हुआ है उनका मूलांक बनता है एक एक नंबर वालों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है लोग आपकी बात मानेंगे आपका मान सम्बान भढ़ेगा घर परिवार वालों से सहयोग मिलेगा रविवार का दिन है अपने परिवार वालों को वक्त दीजिए उनकी भावनाओं को समझिए घर के जो काम अभी अधूरे पड़े हैं उन्हें आप निप्टा सकते हैं आज का दिन धन लाब के लिहाज से उत्तम है पैसा आपको कहीं से मिल सकता है धन की स्थिती अच्छी रहेगी उपाय क्या करें जिससे सब कुछ बहुत बढ़िया हो आज अपने घर में जो मंदिर है उस मंदिर में एक घी का दीपक जलाईएगा उसनान ध्यान करके और तो आज का दिन एक नंबर वालों के लिए बहुत ही अनुकूल है शुब है इसका लाब उठाएं भगवान से जो मांगना चायते हैं घी का दीपक जला करके प्रणाम करके मांग लिए बारी आगई दो नंबर वालों के जिन लोगों का जन किसी मैनी की दो तारिक को हुआ ह है 11 तारिक 20 तारिक 29 तारिक को हुआ है उनका मूलांक बनता है दो नंबर का सौमी चंद्रमा होता है दो नंबर वालों के लिए सलाह ये है कि आपके अंदर जो क्रियेटिविटी है जो टेलेंट है उसका अच्छे तरीके से यूटलाइजेशन करिए अपनी फीलिंग्स को परिवार वालों के साथ शेयर करने का दिन है उन्हें बताइए जो कुछ आप अपने मन में रखा हुआ है और कहना चाहते हैं तो आज कह दीजे समय अनुकूल है और जो आप कहेंगे आपकी बात मानी जा सकती है घर परिवार के लोगों के साथ किसी भी तरह का मतभेद बना रहे हैं धन से संबंदित कोई लेंदेन की योजना बना रहे हैं तो आज डिसी जन ना ले तो बहुत अच्छा रहेगा उपाय क्या करें कि आज एक माला ओम नमस्षिवाय का जाब कर लिजे इस नान ध्यान करके सब कुछ शुब होगा पोजिटिविटी बढ़ेंगे बारी आगे दो नमबर वालों की जिन लोगों का जन किसी मेनी की तीन तारिक बारा तारिक 21 तारिक या 30 तारिक को हुआ है उनका मूलांक बनता है तीन तीन नंबर वालों के लिए आज का दिन धन लाब कराने वाला है दिन भर कुछ न कुछ काम में बिजी रहेंगे आलश से छोड़ करके अपने काम पूरे करने का प्रयास करियेगा तो बहुत अच्छा रहेगा और हाँ घर परिवार वालों की बात को इग्नोर करना ठीक नहीं होगा उपाय क्या करें आज अपने घर के बड़े बुज़ुर्गों को परणाम करके उनका आशिरवाद लीजे जिससे की आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी और बढ़े बारी आगे चार नंबर वालों की जिन लोगों का जन्म किसी मेनी की चार तारिक 13 तारिक, 22 तारिक, 31 तारिक को हुआ है उनका मूलांक बनता है चार चार नंबर वालों के लिए आज धन लाव की योग बन रहे हैं पैसा आपको कहीं से मिल सकता है यदि कोई नई योजना शुरू करना चाहते हैं कुछ नया प्लान बनाना चाहते हैं तो उसके लिए और एक्टिव होने की ज़रूरत है बस ध्यान ये रखना है कि आपका प्लान कालपनिक नहो ये थार्थ की धरादल से जुड़ा हुआ हो तो बहुत अच्छा रहेंगा उपाय क्या करें चार नंबर वाले आज अपने घर के मंदिर में सुगंधित धूब जला करके अपने इस्ट देव को प्रणाम करें आपके लिए बहुत शुब रहेंगा बारियागी पाँच नंबर वालों की जिल लोगों के जर्म किसी मैनी की पाँच तारिक चौदा तारिक तेज तारिक को हुआ है उनका मूलांग बनता है पाँच पाँच नंबर वाले अपनी बुद्धी कौसल का प्रयोग करें आपके लिए समय अनुकूल है बस ध्यान र रखना है किसी से भी बात करें तो सोच समझ करके बोलेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा उपाय क्या करें जिससे सब कुछ अच्छा हो आज भगवान गणेश को प्रणाम करिए और गणेश जी की आरती इस्नान ध्यान करके कर लीजे बारी आ गई च्छे नंबर वालों क के लिए आज सितारे ये संकेत दे रहे हैं कि अपनी भावनाओं को कंट्रोल में रखें जल्द वाजी में कोई भी काम ना करें किसी सी यदि कुछ कहना चाहते हैं तो तोल मोल करके बोलें सोच समझ करके बोलेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा च्छे नंबर वाले अपन ध्यान करके दुर्गा चालिशा का पार्ट करें अपने घर के मंदिर में बैठके तो अच्छा रहेगा बारी आगे इस साथ नंबर वालों की जिल लोगों के जन किसी मेनी की साथ तारिक 16 तारिक या 25 तारिक को हुआ है उनका मूलांग बनता है साथ साथ नंबर वालों के लिए आज का दिन अपनी जो इसकिल है नौलेज है उसको और ज़्यादा बढ़ाने का है यानि कुछ यदि नया सीखना चाहते हैं तो कुछ नया सीखने का प्रयास करिए आप गूगल के थुरू नई चीजें सर्च कर लिजे अपने फिल्ड से या कोई नई किताब पढ़ना चाहते हैं पढ़ लिजे यानि ये समय अपने नौलिज को और ज़्यादा बढ़ने का है साथ नंबर वालों को आज परिवार से सहयोग मिलेगा जो कारे आपकी बहुत दिनों से अटके पढ़े थे उन्हें पूरा करने का प्रयास करियों काम सब्लम्ब अदिनोर कारें आज साथ नंबर वाले अपने घर के मंदिर में मा गायतरी का ध्यान करे और गायतरी मंत्र का एकमाला जाब करें बारी आगई आठ नमबर वालों की जिल लोगों का जन किसी मैने की आठ तारिक 17 तारिक या 26 तारिक को हुआ है उनका मुलांग बनता है आठ आठ नमबर वाले अपनी जो भी कार आज एक्टिविटी है उसमें किसी भी तरह का बिलंब ना करें और हाँ दूसरों पर बहुत ज़्यादा डिपेंड मत रहेगा यदि दूसरों के भरोसे काम चोड़ेंगे तो हो सकता है वो काम डिले हो जाए या हो ही आठ नमबर वालों के लिए सलाह ये है कि अपने घर परिवार वालों की सलाह ले करके काम करेंगे तो आपके लिए अच् किसी मेनी की 9 तारिक 18 तारिक या 27 तारिक को हुआ है उनका मुलांग बनता है 9 नौ नमबर वालों के लिए आज का दिन अनुकूल है आपके कारे ब्योभार की तारिफ होगी लोग आपके सुभाव की तारिफ करेंगे कारे की तारिफ करेंगे समय आपके लिए अनुकूल है य आज यदि किसी काम से घर से निकलें तो लाल फल का दान किसी गरीब को करें फिर जाएं तो आपके लिए बहुत शुब रहेगा तो दर्शकों आज के अंक फल में इतना ही कल फिर होगी आपसे मुलाकात मुझे दीजे अनुमती बोलिये जैये श्री कृष्णा